कि आपके फ़ोन का कैमरा भी ओपन नहीं हो रहा है। जब भी आप अपने फ़ोन के कैमरा को ओपन करने जा रहे हैं कि आपको भी कुछ ऐसा एरर देखने को मिल रहा है, the camera may be damaged, please contact customer care for assistance, okay करके एरर आ रहा है। तो ऐसे में आप अपने मोबाइल फोन के कैमरा को ओपन नहीं कर पा रहे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, चाहे आपके पास कोई सा मोबाइल फोन क्यों ना हो, सैमसंग, realme, oppo, Vivo, techno, infinex, आपकी प्रॉब्लम एक है तो इसका सोल्यूशन भी एक ही होने वाला है। तो आज की इस वीडियो में आपको टोटल तीन ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद मैं गारंटी के साथ, लाइव प्रूफ के साथ आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाने वाला हूं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो दोस्तों पहली सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन में डुप्लीकेट कैमरा को अनइंस्टॉल कर देना है, डिलीट कर देना है। तो दोस्तों कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन में एक ही कैमरा रखना है, आपके मोबाइल फोन का जो ओरिजिनल कैमरा हो। तो दोस्तों क्या होता है ना कि कभी कभी हम अपने प्ले स्टोर से थर्ड पार्टी कैमरा इंस्टॉल करते हैं, जैसे कि ब्यूटी प्लस आ गया, एच डी कैमरा आ गया, क्योंकि उन कैमरा में हमें थोड़े बहुत ज्यादा फिल्टर दिए रहते हैं, तो उन चक्करों में प्ले स्टोर से थर्ड पार्टी कैमरा इंस्टॉल करते हैं, तो उनके थ्रू कभी कभी हमारे मोबाइल फोन में वायरस आ जाता है, तो जिसके चलते आपको कैमरा में ये सब प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों आपको पहली सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन में एक ही कैमरा रखना है, वो आपके मोबाइल फोन का ओरिजिनल कैमरा को, बाकी कैमरा को आपने अनइंस्टॉल कर देना। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको दूसरी सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन है ऐप्स एंड नोटिफिकेशन। हो सकता है आपके मोबाइल फोन में मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन दिख रहा हो। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशंस को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशन को निकालेंगे तो अब यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन में ओरिजिनल कैमरा को निकाल के लाना है। जैसा कि मैंने आपको वीडियोस के शुरू में बताया, डुप्लीकेट कैमरा को आपने अनइंस्टॉल करना है, तो आपको एक ही कैमरा रखना है आपके मोबाइल फोन का ओरिजिनल कैमरा, तो आपको कैमरा पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप कैमरा पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा। तो यहाँ पर आएगा ओपन का, डिसेबल का, फोर स्टॉप का, नीचे notification, permission, storage and cache. तो आपको स्टोरेज एंड केजी के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप स्टोरेज एंड केजी के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, क्लियर स्टोरेज का, क्लियर केजी का। तो आपको हरगिज पहले क्लियर स्टोरेज नहीं करना है, आपको पहले क्लियर केजी के आइकन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लियर केजी के आइकन पर क्लिक करेंगे आपको दो सेकंड के बाद अब आपको क्या करना है, क्लियर स्टोरेज के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ओके कर देना है। तो जैसे ही आप ओके करेंगे फिर आपको एक स्टेप बैक आना है। तो जैसे ही एक स्टेप बैक आएंगे तो आपको फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करके आपको ओके कर देना है। तो जो आपको फोर स्टॉप को ओके करने से ये बेनिफिट होगा, जो भी आपके कैमरा में छोटे मोटे ग्लिच आ रहे होंगे तो ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएंगे। तो दोस्तों जैसे ही आप फोर स्टॉप करेंगे आपको फिर एक स्टेप बैक आना है। तो जैसे ही आप एक स्टेप बैक आएंगे तो दोस्तों ये आ गई दो सेटिंग। अब आपको लास्ट एंड फाइनल सेटिंग करनी है, आपको वापस अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे अब आपको लास्ट वाली सेटिंग करनी है, जो भी आपके मोबाइल फोन में ऑन ऑफ वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, इमरजेंसी का, लॉकडाउन का, पावर को। तो आपको पावर वाले आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप पावर वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पावर वाले आइकन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा रिस्टार्ट करने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होने वाला नहीं है। तो रिस्टार्ट से आपके मोबाइल फोन की सेटिंग रीसेट होती है, बाकी वो फॉर्मेट से आपके मोबाइल के फोन का जो सारा का सारा डेटा डिलीट होता है, रीसेट से आपके मोबाइल फोन में कुछ भी डिलीट होने वाला नहीं है, आपकी सिर्फ सेटिंग जो है रीसेट होती है। तो जैसे ही आप रिस्टार्ट कर देंगे तो रिस्टार्ट करने के बाद आपको अपने मोबाइल फोन में वापस से कैमरा को ओपन करना है। तो जैसे ही आप वापस से अपने मोबाइल फोन के कैमरा को ओपन करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, तो आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। तो जैसे ही आप परमिशन को अलाउ कर देंगे तो यहाँ पर आपको फिर वाइल यूजिंग द ऐप वाली परमिशन को देना है। तो जैसे ही दे देंगे आप आएगा आपको अल्ट्रा वाइड एंगल मोड, तो आपको डब्बे के सेंटर में क्लिक करना है। तो जैसे आप डब्बे के सेंटर में क्लिक करेंगे ये देखिए आपके सामने आपका मोबाइल फोन का कैमरा ओपन हो गया। तो यहाँ आपके सामने मैं फोटो भी यहाँ पर हाथ का क्लिक करूंगा ये देखिए मैंने अपने हाथ का फोटो भी उठा लिया। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी जो कैमरा की इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.